कैसा होगा एक्जाम? अच्छा था जेई मेन का एक्जाम सुरू हो चुका है आज पहला दिन है और हम लोग पटना के एक्जामिनेशन सेंटर पे हैं और यहां हम बच्चों से पूछ रहें कोबिट के लेकर क्या-क्या गाइडलेंड से क्या-क्या चेकिंग हो रही है और उनका एक्जाम कैसा गया तो आगे आने वाले 3-4 दिन में जेई मेन के हर एक्जाम का पूरा कवरेज आपको इस चैनल पर मिलेगा सारी तीज़े हम बच्चों से पूछेंगे memory-based question भी पूछ कर आपको बताएंगे जिससे अगर आपका एक्जाम next shift में है तो आपको definitely फाइदा होगा पता चलेगा कि किस टाइप के questions एक्जाम में आ रहे हैं और ऐसा हर साल देखा जाता है कि generally हर सिफ्ट में examination pattern लगभग सेम रहता है question भी सेम टाइप के पूछे जाते हैं तो आपके लिए एक memory-based question अगर आपको पता चलता है तो आपको जरूर help मिलेगा अपने exam में अच्छा score करने में तो मेरा नाम है बिजेंदुर कुमार और मैं J.E.Main counseling के लिए जाना जाता हूँ और मैं आगे आने वाले जितने भी J.E.Main के सिफ्ट होने वाले हर सिफ्ट में बच्चों का feedback लेते रहूँगा और आप तक पहुचाते रहूँगा प्रशान अंदर क्या-क्या guideline follow करना पढ़ रहा है कोवीड का जो guideline है मास्क पहनना है बस पानी की बोतल ले जा सकते हैं मैंने पूछा नहीं, मैंने किसी को देखा नहीं ले जाते हैं किसी को देखा नहीं, कैसा हुआ exam सभी था question कैसे पूछे गया थे question current में 2018 का सबसे ज़ादा था current affairs 2019 का ज़ादा था almost वही था समझे तो 20 के एक-दो question थे और मैंत वगेरा रिजनिंग वगेरा खीक था हाँ एक दो कोश्चन को सोर के सारा स्वाइब तो एक्जाम कैसा हुआ अच्छा किया गया कैसा हुआ एक्जाम था मस्ता मैंस कैसा कुशन आया था अज आज आओ भाग कहा रहे हो डर रहे हो क्या दर नहीं का से आयो अन्दर को क्या क्या चेकिंग हो रही है यहां पर कोविड को लेकर ऐसा कुछ खास गाइडलाइन नहीं है आपको ज्यादा टेंसर नहीं लेना है सिंपल है मास्क यूज करना है और कुछ यूटूबर्स ने कुछ लोगों ने ड्रेस कोड की रिगार्डिंग भी वीडियो अफलोड किया था मैंने देखा था तो ऐसा ड्रेस कोड का कोई रूल नहीं है आप कोई भी ड्रेस पैन के आ सकते हैं उसके लेकर आपको कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है टेकिट इजी एक्जाम में आईए कूल होकर आईए एक्जाम दीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो इस्टाग्राम या फेस्बुक पे देख रहे हैं तो मुझे फॉलो करना ना भूले